वेलकम फ्रेंड्स, आज हम NIOS 336 कोड के अनुसार जो दूसरा चैप्टर हमारा ऑपरेटिंग सिस्टम है वो देखते हैं। तो यहाँ पहला ही देखिए क्वेश्चन आ गया जो हमारा पूछा भी था, GUI का फुल फॉर्म क्या होता है, है ना। कहता है आजकल ऑपरेटिंग सिस्टम उपयोगकर्ता ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का उपयोग करते हैं। हम लोग जो ऑपरेटिंग सिस्टम यूज़ करते हैं वो ग्राफिकल यूजर इंटरफेस होता है, मतलब सबका आइकन बना होता है, एक पिक्चर के रूप में होता है। तो GUI का यहाँ पर हमें फुल फॉर्म याद रखना है, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस, है ना। इससे हमें क्या बेनिफिट मिलता है? तो इससे हमें कमांड को याद रखने का आवश्यकता नहीं होता है। कमांड मॉनिटर पर आइकन के रूप में दिखाई देते हैं। तो ये भी चीज़ हो गया कि कमांड मॉनिटर पर या स्क्रीन पर आइकन के रूप में दिखाई देता है। आजकल सबसे अधिक लोकप्रिय ऑपरेटिंग सिस्टम विंडोज नाम से उपलब्ध है। जैसे हम कहते हैं विंडोज XP, Windows 7, Windows 8, Windows 10 और जो लेटेस्ट ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज 11। समय के साथ विंडोज ऑपरेटिंग सिस्टम का विकास विंडोज 95, विंडोज 98 और विंडोज 2000 के रूप में हुआ। और वर्तमान में विंडोज XP जो सिलेबस है इसमें उसका तो विंडो XP है, लेकिन हमारा अभी जो लेटेस्ट वर्जन है वो क्या है, विंडोज़ 11 है ना। विंडोज़ विस्टा, विंडोज़ 7 उपयोग में लाए जा रहे हैं। इस पार्ट में हम विंडोज़ XP के बारे में जो है यहाँ पर देखेंगे। तो दो तीन क्वेश्चन आपका यहीं पर हो गया कि GUI, GUI का full form graphical user interface. Command जो होता है वो मॉनिटर पर किस रूप में दिखाई देता है, आइकन के रूप में दिखाई देता है। आजकल जो सबसे अधिक लोकप्रिय ऑपरेटिंग सिस्टम है वो किस नाम से मिलता है, विंडोज नाम से मिलता है। जो अभी वर्तमान में सबसे लेटेस्ट विंडोज है वो कौन सा है, विंडोज 11 है, यानी ऑपरेटिंग सिस्टम जो लेटेस्ट है वो विंडोज 11 है। चलिए अब हम आगे यहाँ आते हैं। कहता है यदि आपको विंडोज XP से पूछ दे, जैसे हमारा पीछे जो क्वेश्चन पूछा है 19 में विंडोज XP से भी है, कहता है XP डेस्कटॉप का मुख्य भाग क्या होता है, तो स्टार्ट मेन्यू जो सबसे नीचे यहाँ पर क्लिक करने के लिए होता है वो हमारा क्या होता है, स्टार्ट मेन्यू होता है। तो स्टार्ट बटन पर क्लिक करने पर स्क्रीन जो है हमारा इस तरह से नीचे दिखाई देता है, ठीक है। तो यहाँ कोई प्रोग्राम जो हम इंस्टॉल करते हैं कंप्यूटर में वो ऑल प्रोग्राम्स के अंदर जाकर हमें दिखाई देगा। तो यहाँ बताया गया है कि ऑल प्रोग्राम्स में हमारा क्या होता है, सभी इंस्टॉल किए गए प्रोग्रामों की सूची प्रदर्शित करता है जिन्हें उपयोगकर्ता शुरू या उपयोग कर सकता है। माई डॉक्यूमेंट में क्या होता है, तो वर्तमान उपयोगकर्ता द्वारा उपयोग किए गए डॉक्यूमेंट की सूची दर्शाता है, ठीक है। चलिए हम नीचे आ जाते हैं। यहाँ पर कंट्रोल पैनल पूछा था, कंप्यूटर को संरचित यानी कॉन्फ़िगर तथा करने तथा सॉफ्टवेयर और हार्डवेयरों के हिस्से को स्थापित करने हेतु उपकरणों की सूची प्रदान करता है।
कहता है कंप्यूटर बंद करना यानी टर्न ऑफ कंप्यूटर, खुले हुए प्रोग्राम को बंद करता है और वर्तमान उपयोगकर्ता को लॉग ऑफ करता है और कंप्यूटर सिस्टम को बंद कर देता है। यही होता है हमारा टर्न ऑफ कंप्यूटर। अब है टास्क बार हम किसको कहते हैं, तो जो आपको यहाँ सबसे नीचे यहाँ देखिए जो ये लाइन दिखाई दे रहा है जिस पर हमारा टाइम भी होता है, ये सबसे नीचे, इसी को हम कहते हैं टास्क बार, है ना। जब आप कंप्यूटर सिस्टम शुरू करते हैं तब स्टार्ट और टास्क बार स्क्रीन के निचले हिस्से पर दिखाई देता है और जब तक विंडो चल रही होती है तब तक यह डिफ़ॉल्ट रूप से दिखता रहता है, है ना। तो टास्क बार हमारा यही होता है जो सबसे नीचे यहाँ पर होता है, स्टार्ट और टास्क बार स्क्रीन के निचले हिस्से पर यहाँ पर जो यहाँ पे दिखाई देता है। जब भी हम कोई जो यहाँ देखिए जैसे हमारा वर्ड ओपन है, ये पीडीएफ फाइल है, यहाँ पर जो नोट्स है ये ओपन है, तो ये यहाँ पर दिखाई देता है। अब यहाँ से आपका एक क्वेश्चन बनता है, डिलीट की गई फाइलें और फोल्डर रिसाइकल बिन में तब तक रहते हैं जब तक कि उन्हें रिसाइकल बिन से अस्थायी रूप से ना हटाया जाए। मतलब ये हुआ कि यदि हम सिंपल डिलीट करते हैं फाइल या फोल्डर को तो वो कहाँ चला जाता है, रिसाइकल बिन में चला जाता है। ठीक, हटाई गई फाइल को पुनः प्राप्त करने के लिए डेस्कटॉप पर उपस्थित रिसाइकल बिन के आइकन पर डबल क्लिक करना है और फिर जिसको आप जो है पुनः वापस लाना चाहते हैं उस पर राइट क्लिक करके हम रीस्टोर करते हैं। तो ये क्वेश्चन रीस्टोर वाला पूछा हुआ था, हमने जो पहले क्वेश्चन का सॉल्यूशन देखा है प्रीवियस ईयर वाला, उसमें ये पूछा है रीस्टोर, यानी हम रिसाइकल बिन में जो फाइल है उसको रीस्टोर कर सकते हैं। उसके लिए रिसाइकल बिन में जाना है, जो फोल्डर या फाइल को हम रिस्टोर करना चाहते हैं उस फोल्डर या फाइल पर जाकर राइट क्लिक करेंगे और रिस्टोर का ऑप्शन मिलेगा। यदि आप फाइल या फोल्डर को अस्थायी रूप से डिलीट करना चाहते हैं तो उसके लिए हम शिफ्ट के साथ कीबोर्ड से डिलीट बटन दबा देंगे। यह कहता है शिफ्ट की को दबाए रहना है कीबोर्ड से और उस फाइल को हम रिसाइकल बिन तक ड्रैग कर देंगे। ठीक है। अब यदि विंडो एक्सपी में आपको कोई सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करना है तो यहाँ कहता है नए सॉफ्टवेयर को इंस्टॉल करने के लिए विंडोज़ एक तेज और आसान तरीका प्रदान करता है। कंट्रोल पैनल में उपस्थित प्रोग्राम जोड़े या हटाए यानी ऐड और रिमूव प्रोग्राम्स उपयोगिता कंप्यूटर सिस्टम पर प्रोग्राम्स और कंपोनेंट्स का प्रबंधन करने में सहायता करती है। मतलब यदि हमें सॉफ्टवेयर या हार्डवेयर इंस्टॉल करना है कंप्यूटर में, उसके लिए हमें कहाँ जाना होगा, कंट्रोल पैनल में जाना होगा और ऐड और रिमूव प्रोग्राम्स में उसके बाद जाना होगा। तो यहाँ पर हम क्वेश्चन देखते हैं, डिलीट की गई फाइल और फोल्डर को रिसाइकल बिन में संग्रहित किया जाता है, सही है, है ना। और यदि हम शिफ्ट के साथ डिलीट बटन दबाएंगे तो वो परमानेंटली डिलीट हो जाएगा।
दूसरा, एडिट मेन्यू के अंतर्गत आप फाइल का नाम बदल सकते हैं, तो ये गलत है। जब विंडो एक्सपी से क्वेश्चन आ जाएगा, जो जो हमारा इसमें सिलेबस है वो विंडो एक्सपी का दिया, तो विंडो एक्सपी में फाइल का यदि नाम बदलना चाहते हो तो वहाँ फाइल मेन्यू होता है, ठीक। यदि अभी हमें पूछ दे विंडो 8 या विंडो 10 या विंडो 11 का, तो वहाँ फाइल का नाम बदलने के लिए देखिए क्या होता है। हम यहाँ दिस पीसी में कोई डॉक्यूमेंट या कोई फाइल यहाँ से जैसे हम यहाँ पे क्लिक कर देते हैं, तो ये होम टैब में यहाँ पर रीनेम का ऑप्शन होता है, ठीक है। या हम इसी फाइल पर राइट क्लिक करेंगे, देन यहाँ पर आपको रीनेम का ऑप्शन मिलता है। तो विंडो एक्सपी में यदि पूछ देगा तो हमारा जो ये होता है फाइल का नाम बदलना, वो होता है हमारा किसमें, फाइल मेन्यू में होता है, एडिट मेन्यू में नहीं होता है। नया सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करने के लिए विंडोज़ एक आसान और तेज़ तरीका प्रदान करती है, ये सही है, ये तो हमने अभी ही किया था, है ना, जो कंट्रोल पैनल में ऐड और रिमूव प्रोग्राम्स होता है। फाइल मेन्यू के अंतर्गत डैश दबाएं और फोल्डर का चयन करें। तो फाइल मेन्यू के अंतर्गत हम न्यू न्यू पे क्लिक करेंगे और फोल्डर का नाम जो है वहाँ पे फोल्डर सेलेक्ट कर लेंगे। यदि आप डैश दबाते हुए फाइल को ड्रैग करते हैं तो आप उस फाइल का शॉर्टकट बना सकते हैं। तो यदि आप माउस का दायां बटन यानी राइट बटन, माउस का हम राइट बटन यदि दबाएंगे, दबाते हुए फाइल को ड्रैग करेंगे तो आप उस फाइल का शॉर्टकट बना सकते हैं। जब आप कंप्यूटर सिस्टम शुरू करते हैं तब टास्क बार स्क्रीन के डैश भाग में प्रदर्शित होता है। तो टास्क बार स्क्रीन के निचले भाग में जो है प्रदर्शित होता है, ये हमारा होता है टास्क बार। डैश से जब फाइलों और फोल्डरों को हटाया जाता है तो विंडोज इन्हें रिसाइकल बिन में रख देता है। हार्ड डिस्क से, है ना, जो भी कंप्यूटर में चीज़ बना होता है, सेव रहता है, वो कहाँ रहता है, हार्ड डिस्क में होता है। हार्ड डिस्क से जब फाइलों और फोल्डरों को हटाया जाता है तो विंडो उन्हें रिसाइकल बिन में रख देता है। गैर क्रमागत, गैर क्रमानुगत फाइल या फोल्डर का चयन करने के लिए डैश कुंजी को दबा कर रखें, तो कंट्रोल की को हम यहाँ पर दबा कर रखेंगे। गैर क्रमानुगत फाइल या फोल्डर का चयन करने के लिए कंट्रोल कुंजी को जो है, कंट्रोल की को हम यहाँ पर दबा कर रखेंगे। अब यहाँ एम एस वर्ड में हम कीबोर्ड शॉर्टकट की देखते हैं।
ठीक है।
यहाँ पर है फाइल खोलना, इसका शॉर्टकट की होता है कंट्रोल ओ। यदि आप एम एस वर्ड के अंदर कोई फाइल खोलना चाहते हैं, कंप्यूटर में है, तो उसके लिए शॉर्टकट की कंट्रोल ओ। नई फाइल के लिए कंट्रोल एन, यदि न्यू फाइल बनाना चाहते हैं तो कंट्रोल एन, और फाइल बंद करने का शॉर्टकट की कंट्रोल डब्ल्यू।
पहले से कोई यदि फाइल आपका सेव है उसे आप दोबारा कोई और नाम से सेव करना चाहते हैं तो यहाँ सेव एज का शॉर्टकट की होता है एफ ट्वेल्व। सेव एज का शॉर्टकट की होता है एफ ट्वेल्व और सेव का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल एस या शिफ्ट के साथ एफ ट्वेल्व, है ना। देखिए सेव का शॉर्टकट की वहाँ ऑप्शन में कंट्रोल एस हम लोग जानते हैं, और यदि कंट्रोल एस नहीं देकर यहाँ पर शिफ्ट के साथ क्या दे देगा एफ ट्वेल्व, तो सेव का शॉर्टकट की हमारा एफ शिफ्ट के साथ एफ ट्वेल्व भी होता है। प्रिंट प्रीव्यू का शॉर्टकट की कंट्रोल के साथ एफ टू, प्रिंट प्रीव्यू का शॉर्टकट की कंट्रोल एफ टू, प्रिंट का शॉर्टकट की कंट्रोल पी, प्रिंट का शॉर्टकट की कंट्रोल पी। और फिर यहाँ पर स्पेलिंग और ग्रामर का शॉर्टकट की, स्पेलिंग और ग्रामर का भी पूछा हुआ है, एफ सेवन होता है, स्पेलिंग और ग्रामर का एफ सेवन। और एम एस वर्ड के अंदर यदि आपको कोई सहायता चाहिए हेल्प, तो उसके लिए शॉर्टकट की होता है एफ वन, एफ वन से हमारा होता है हेल्प। खोजने के लिए कोई चीज़ हमारा लिखा है और उसे हमें फाइंड करना हो तो उसके लिए होता है कंट्रोल एफ, कंट्रोल एफ से शॉर्टकट की होता है फाइंड। फिर है रिप्लेस, रिप्लेस का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल एच, रिप्लेस का शॉर्टकट की कंट्रोल एच। गो टू का कंट्रोल जी, गो टू का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल जी। यदि आप जो डॉक्यूमेंट में हमारा पूरा लिखा है यानी सभी का चयन करें, पूरा डॉक्यूमेंट को हमें सेलेक्ट करना हो तो वहाँ पे शॉर्टकट की होता है control A, control A. Cursor से लाइन की शुरुआत तक चयन करना हो तो शिफ्ट के साथ होम करते हैं। लाइन की शुरुआत तक चयन करने का मतलब आपका यहाँ हो गया, जैसे हमारा ये लिखा हुआ है, यहाँ पर हमने अंत में क्लिक किया, यदि यहाँ तक आपको शुरू तक सेलेक्ट करना हो लाइन के शुरुआत तक, तो हम यहाँ शिफ्ट के साथ होम प्रेस कर देंगे तो ये लाइन के शुरुआत तक सेलेक्ट हो गया। और यदि मान लीजिए हम यहाँ शुरू में रहें, अंत तक सेलेक्ट करना हो तो शिफ्ट के साथ एंड की प्रेस कर देंगे तो हम अंत तक इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। लाइन के आरंभ में जाना, इसके लिए होम करते हैं। यहाँ मान लीजिए हम अंत में, हमें इस लाइन के शुरुआत में आना हो तो हम होम की प्रेस करते हैं, और यदि आपको तुरंत से यहाँ से अंत में आना हो तो हम यहाँ एंड की प्रेस करते हैं। यानी लाइन के आरंभ में जाने के लिए होम और लाइन के अंत में जाने के लिए एंड। अब है दस्तावेज के आरंभ पर जाना कंट्रोल होम। दस्तावेज के आरंभ पर जाना मतलब हम यदि यहाँ अंत में हैं, मतलब नीचे हैं, हमें जाना है फर्स्ट में, हमने फर्स्ट में क्या लिखा था, कंट्रोल के साथ होम की प्रेस कर देंगे। ये देखिए हमने यहाँ से शुरू किया था, है ना। और यदि हम कंट्रोल के साथ एंड की दबा देंगे तो ये हम सीधे पेज के अंतिम में आ जाएंगे जहाँ पर हमारा कर्सर है। फिर है कट, कट का शॉर्टकट की कंट्रोल एक्स होता है, कॉपी का कंट्रोल सी होता है, कट का कंट्रोल एक्स और कॉपी का कंट्रोल सी, और पेस्ट करने के लिए कंट्रोल वी होता है, पेस्ट का शॉर्टकट की कंट्रोल वी।
अंडू का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल जेड, किए गए काम को ये वापस कर देता है। और रीडू का होता है कंट्रोल वाई, रीडू का शॉर्टकट की होता है कंट्रोल वाई। फॉर्मेट पेंटर जो हम यूज़ करते हैं उसके लिए शॉर्टकट की है कंट्रोल शिफ्ट के साथ सी, कंट्रोल शिफ्ट और सी। बाकी लेफ्ट लाइन के लिए कंट्रोल एल यानी बायां अलाइनमेंट, सेंट्रल के लिए होता है कंट्रोल ई, दायां राइट साइड के अलाइनमेंट के लिए होता है कंट्रोल आर और जस्टिफाई के लिए होता है कंट्रोल जे। जस्टिफाई में हमारा दोनों साइड से क्या हो जाता है, लाइन बराबर हो जाता है, ठीक है। पिछला शब्द मिटाने के लिए कह रहा है कंट्रोल बैक स्पेस। पिछला शब्द यदि आपको मिटाना हो तो यहाँ पर हमें यदि पिछला शब्द मिटाना हो तो हम यहाँ करेंगे कंट्रोल के साथ बैक स्पेस बटन, है ना, कंट्रोल बैक स्पेस। तो एक बार में आपका क्या होगा, पीछे वाला टोटल शब्द मिट जाता है। यदि हम back space button normal back space दबाते हैं, देखिए एक एक लेटर को डिलीट करता है। यदि आप चाहते हैं कि नहीं हमारा पूरा शब्द ही खत्म हो जाए तो कंट्रोल के साथ बैक स्पेस, तो एक पूरे वर्ड को ये क्या करता है, खत्म कर देता है। हमने अंडू कर दिया, कंट्रोल जेड। बुलेटेड सूची लागू करना, उसके लिए होता है कंट्रोल शिफ्ट एल। बुलेटेड सूची लागू करना का मतलब यहाँ पर हम कंट्रोल शिफ्ट और एल यदि प्रेस कर देंगे तो यहाँ पे एक बुलेट्स बन गया। आप टाइप करेंगे, देखिए यहाँ पर बुलेट्स आता जाएगा इस तरह से, ठीक है। इंडेंट, इंडेंट दिखाने के लिए होता है कंट्रोल एम, इंडेंट दिखाने के लिए कंट्रोल एम, है ना। तो ये इंडेंट आपका इससे क्या हो रहा है, आगे बढ़ रहा है। देखिए यहाँ पे, यहाँ ऊपर आप ध्यान दीजिएगा, ये आपका आगे हो जाएगा। कंट्रोल एम करने से ये हमारा आगे होता जा रहा है। लिखेंगे अब तो हमारा यहाँ से लिखाएगा, है ना। हमने कंट्रोल जेड कर दिया। पेज ब्रेक का होता है कंट्रोल एंटर। पेज ब्रेक का मतलब होता है आप यदि यहाँ हम मान लीजिए हमने यहाँ पर लिखा यहाँ तक, अब हमें इसके बाद पेज दूसरा नया ले लेना है, ये न्यू पेज में चला जाए, कंट्रोल एंटर कर देते हैं, कंट्रोल एंटर, तो ये हमारा देखिए दूसरे पेज में आ गया, है ना। तो ये होता है हमारा page break control enter. Control B से होता है हमारा बोल्ड, कंट्रोल आई से होता है इटैलिक, कंट्रोल बी से बोल्ड, किसी टेक्स्ट को हम गाढ़ा कर सकते हैं, आई से इटैलिक, और कंट्रोल you से होता है अंडरलाइन। यदि आपको डबल अंडरलाइन लगाना हो तो कंट्रोल शिफ्ट के साथ डी दबाएँगे, कंट्रोल शिफ्ट और फिर डी दबाएँगे। डबल अंडरलाइन यहाँ हमें यदि करना हो, यहाँ पर हमने लिखा शिफ्ट के साथ एंड कर लेते हैं, सेलेक्ट हो गया एक लाइन, कंट्रोल शिफ्ट और डी दबा देंगे तो देखिए इसके नीचे आपका क्या हो गया, डबल अंडरलाइन लग गया। और फिर है शब्द अंडरलाइन करना, केवल शब्द को यदि आप अंडरलाइन करना चाहते हैं तो कंट्रोल शिफ्ट और डब्ल्यू, ये तो क्वेश्चन पूछा भी था। शब्द अंडरलाइन करने का शॉर्टकट क्या होता है, कंट्रोल शिफ्ट और डब्ल्यू। यहाँ हम इसे शिफ्ट होम से सेलेक्ट कर लेते हैं, पहले इसे हम हटा देते हैं, कंट्रोल शिफ्ट डी हट गया हमारा। फिर हम करते हैं कंट्रोल शिफ्ट डब्ल्यू, तो ये केवल क्या करता है, एक एक शब्द को जो है अंडरलाइन करता है।
और फिर सभी बड़े अक्षर में यदि आपको लिखना हो तो कंट्रोल शिफ्ट और फिर ए प्रेस कर देते हैं। जैसे हमने यहाँ पर देखिए ये सेंटेंस लिखा, यहाँ पर हमारा सारा जो है कैपिटल लेटर में नहीं लिखा है, फ़र्स्ट लेटर कहीं कहीं कैपिटल है फ़र्स्ट में और कहीं नाम है, तो इसे हम सेलेक्ट कर लेते हैं और हम यहाँ करते हैं कंट्रोल शिफ्ट और ए, तो इससे देखिए क्या हो गया, सारा अक्षर हमारा यहाँ पर कैपिटल हो गया। तो सभी अक्षर को यदि आप कैपिटल में लिखना चाहते हैं तो सेलेक्ट कर लेंगे और फिर कंट्रोल शिफ्ट ए कर देंगे। केस बदलना तो उसका शॉर्टकट क्या होता है, शिफ्ट के साथ F3। जैसे इसे हम चाहते हैं ये सब स्मॉल में हो जाए तो यहाँ पर हम शिफ्ट के साथ F3 press करते हैं, देखिए सारा स्मॉल हो गया। फिर शिफ्ट F3 करेंगे, फर्स्ट लेटर सबका कैपिटल, फिर शिफ्ट F3 करेंगे तो ये सारा कैपिटल हो गया। तो शिफ्ट F3 change case होता है, इससे हमारा अक्षर जो है चेंज हो गया। सब स्क्रिप्ट और सुपर स्क्रिप्ट, सब स्क्रिप्ट का कंट्रोल के साथ बराबर होता है, है ना। सब स्क्रिप्ट का मतलब हो गया आपका, जैसे हमें यहाँ पर लिखना हो H two O, H two O, तो ये टू हमारा नीचे चला जाए तो टू को हम सेलेक्ट कर लेंगे और कंट्रोल के साथ हम कर देंगे यहाँ पर बराबर, है ना। ये देखिए वो जो टू है हमारा वो नीचे चला गया। और सुपर स्क्रिप्ट क्या होता है, जैसे आपको ए प्लस बी का होल स्क्वायर लिखना हो, या आपको मान लीजिए दस पर पावर दो लिखना हो, दस जैसे दस पर पावर दो लिखना है तो दस दो को हम यहाँ सेलेक्ट कर लेंगे और कंट्रोल शिफ्ट और फिर यही बराबर या प्लस आप प्रेस कर देंगे तो ये देखिए ऊपर चला गया। इसी तरह से इस टू को भी सेलेक्ट कर लेंगे, कंट्रोल शिफ्ट और यही हमारा प्लस या बराबर जो है उसे सेलेक्ट कर लेंगे तो ये हमारा ऊपर चला गया। यहाँ शॉर्टकट किए कंट्रोल शिफ्ट बराबर या कंट्रोल शिफ्ट प्लस, है ना। हाइपरलिंक बनाने के लिए होता है कंट्रोल के, हाइपरलिंक बनाने के लिए कंट्रोल के। चलिए यहाँ आपको ध्यान रखना है, निरंतर लाइन को समाप्त करने और नए पैराग्राफ पर जाने के लिए पैराग्राफ के अंत में एंटर की दबाना पड़ता है, ठीक। तो यही क्वेश्चन आ जाएगा कि नए पैराग्राफ पर जाने के लिए पैराग्राफ के अंत में कौन सी की प्रेस करते हैं, तो एंटर की प्रेस करते हैं, ठीक है। और यदि हम कोई पैराग्राफ लिख रहे होते हैं तो ऑटोमेटिक से वो क्या होता है, बिना एंटर दबाए, है ना, बिना एंटर दबाए हम अगली लाइन में चले जाते हैं। लेकिन हमें पैराग्राफ यदि चेंज करना है लिखने के बाद तो हम क्या करते हैं, एंटर की दबाते हैं। अब है यहाँ पर टेक्स्ट प्रविष्ट यानी एंटर करना। मौजूदा दस्तावेज में टेक्स्ट एंटर करने का जो है नीचे दिए गए पालन कहता है, ये सब होना चाहिए। तो कीबोर्ड पर उपस्थित एरो बटन का उपयोग करें। तो कीबोर्ड में हमारा चार एरो बटन होता है। माउस को उस स्थान पर ले जाकर और बायां बटन क्लिक करके कर्सर को वहां ले जाएं जहां आप टेक्स्ट एंटर करना चाहते हैं। उस टेक्स्ट को टाइप करें जिसे आप एंटर करना चाहते हैं। दस्तावेज के टेक्स्ट में एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने के लिए नीचे जो है शॉर्टकट की यहाँ पर दिया हुआ है। जैसे हमें यहाँ दिया लाइन की शुरुआत में जाने के लिए हम होम की प्रेस करते हैं, मतलब यहाँ जैसे हम हैं यहाँ पर टेक्स्ट में, यहाँ पर तो एक तो है कि हम यहाँ क्लिक कर देंगे माउस से तो इस टेक्स्ट के पास आ सकते हैं, या हम एरो की से, जैसे हमें अभी वाइट के इधर आना हो तो राइट एरो की धीरे धीरे हम प्रेस करेंगे तो देखिए इधर आ गए। और यदि हमें फिर से उधर जाना हो तो हम बायां जाना है तो लेफ्ट एरो प्रेस करेंगे तो बायां चले जाएंगे, अप एरो प्रेस करेंगे तो ऊपर चले जाएंगे। लेकिन यहाँ है लाइन की शुरुआत में जाना हो तो हम होम की प्रेस करते हैं। अब हम लाइन की शुरुआत में यहाँ तुरंत आना है आगे, तो यहाँ हमें होम बटन प्रेस कर देना है कीबोर्ड से। और लाइन के अंत में जाना हो आपको तो यहाँ पर एंड की प्रेस कर देते हैं। तो होम हो गया, एंड हो गया। दस्तावेज के शीर्ष पर जाने के लिए कंट्रोल के साथ होम की प्रेस करेंगे। दस्तावेज के शीर्ष का मतलब हो गया इस डॉक्यूमेंट में हम यदि हैं, अभी हमें सबसे फर्स्ट जो पहला पेज है वहाँ ऊपर जाना है, कंट्रोल के साथ होम प्रेस कर देंगे। देखिए हम यहाँ फर्स्ट में सबसे ऊपर आ गए। और हमें सबसे लास्ट यानी अंतिम जाना हो, कंट्रोल एंड की प्रेस कर देंगे तो ये हम देखिए सबसे लास्ट जो अंतिम हमारा जहाँ कर्सर है यहाँ पर यहाँ आ गए हैं, ये हमारा लास्ट पेज है। अब उस टेक्स्ट को टाइप करें जिसे आप एंटर करना चाहते हैं, मतलब यदि अंत में हमें कुछ लिखना है तो हम वहाँ पर लिख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब है स्पेस बार और टैब्स, है ना। स्पेस बार और टैब का क्या मतलब है? अपने शब्दों, स्पेस बार कौन सा सबसे पहले होता है कीबोर्ड पर, जो सबसे लंबा की होता है वही हमारा स्पेस बार होता है। तो अपने शब्दों और वाक्यों को विभाजित करने के लिए स्पेस बार का हम प्रयोग करते हैं। टेक्स्ट की लाइन में इंसर्शन पॉइंट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने के लिए स्पेस बार का उपयोग नहीं करना चाहिए। यदि आप स्पेस बार दबाते हैं तो वर्ड अतिरिक्त रिक्त स्थान डाल देगा, यानी स्पेस दबा दबाएंगे तो वह जगह जो है स्पेस स्पेस लेते जाता है, जिसे बाद में आपको हटाना होगा। पाठ में कॉलम बनाने के लिए स्पेस बार का उपयोग करने से बचे, इसके बजाय आप टैब कुंजी का उपयोग कर सकते हैं। यदि हमें यहाँ मान लीजिए नेम लिखना हो और आगे आकर यहाँ नाम लिखना हो, यहाँ पर देखिए यहाँ पर, तो हम यहाँ स्पेस बार ना दबाकर टैब दबाकर इस तरह से हम यहाँ यदि टैब दबाकर आ जाएंगे और यहाँ पर हम नाम टाइप करेंगे, ठीक है। यदि हम यहाँ स्पेस बार देते हैं तो वो एक तरह से स्पेस का भी एक जो है वो जगह लेता है। तो वही कहता है कॉलम बनाने के लिए स्पेस बार का उपयोग करने से बचे, इसके बजाय आप टैब का जो है यूज करें। अब यहाँ टेक्स्ट का चयन यानी हाईलाइट कैसे करते हैं टेक्स्ट को, तो टेक्स्ट के किसी भी गुण को परिवर्तित करने के लिए सबसे पहले उसे हाईलाइट किया जाना चाहिए। जैसे हम बोल्ड करना चाहते हैं, इटैलिक करना चाहते हैं या फॉन्ट साइज बढ़ाना चाहते हैं। कहता है माउस माउस के बाएँ बटन को दबाकर रखते हुए मनचाहे टेक्स्ट पर माउस को ड्रैग करें। मतलब जैसे हमें यहाँ पर इसे सेलेक्ट करना होगा तो हम बायां बटन यानी लेफ्ट बटन दबाकर इस पर ऐसे खींचेंगे तो ये हमारा सेलेक्ट हो जाएगा। तो ये हो गया यहाँ पर कि माउस के किस बटन को दबाकर रखते हुए मनचाहा टेक्स्ट को जो है हम खींच सकते, मैंने सेलेक्ट कर सकते हैं, है ना। तो कैसे सेलेक्ट कर सकते हैं? माउस के बाएँ बटन को जो हम वहाँ पर दबाए रहेंगे, लेफ्ट बटन को दबाए रहेंगे और खींचेंगे, ड्रैग करेंगे तो हमारा क्या होगा, टेक्स्ट सेलेक्ट हो जाएगा। या कहता है टेक्स्ट को हाईलाइट करने के लिए एरो बटन का उपयोग करते समय शिफ्ट की को हम दबा कर रखेंगे। यदि आप यही काम कीबोर्ड से करना चाहते हैं, हम जैसे होम पे हैं, यहाँ पे क्लिक कर दिए, शिफ्ट के साथ यदि हम राइट एरो अभी प्रेस कर रहे हैं तो देख देखिए हमारा यहाँ पर जो है कीबोर्ड से भी ये हमारा सेलेक्ट हो रहा है। शिफ्ट के साथ यदि एंड की कर देंगे तो ये तुरंत लास्ट तक जो है हमारा सेलेक्ट हो जाएगा उस लाइन का। ये कह रहा है शॉर्टकट की नीचे दिया गया, यदि आपको संपूर्ण शब्द सेलेक्ट करना हो टोटल तो शब्द पर हम डबल क्लिक करते हैं। ऐसा यदि पूछ देता है कि ये जो जैसे वर्ल्ड है ये हमारा सेलेक्ट हो जाए तो एक दो दो बार हमने तुरंत तुरंत क्लिक किया तो ये हमारा शब्द सेलेक्ट हो गया। फिर है संपूर्ण अनुच्छेद, अनुच्छेद के अंदर तीन बार क्लिक करें। अनुच्छेद मतलब एक तरह से पैराग्राफ हो गया। जैसे हम यहाँ ऊपर आए तो पैराग्राफ हमारा, जैसे हम यहाँ पर लिखें ये है ना, दो लाइन है यहाँ पर, तो एक दो तीन, तीन बार डबल जो है क्लिक करने से यानी ट्रिपल क्लिक, तीन बार तुरंत तुरंत क्लिक करने से क्या होता है, एक पैराग्राफ हमारा सेलेक्ट हो जाता है। और दो बार क्लिक करने से क्या होता है, एक दो, एक शब्द सेलेक्ट होता है। और तीन बार एक दो तीन, पूरा पैराग्राफ सेलेक्ट हो जाता है। कई शब्द या लाइनें, तो माउस को शब्दों पर ड्रैग करें या एरो की का उपयोग करते समय शिफ्ट कुंजी को दबाए रखें, है ना। देखिए जैसे हमें क्या करना हो यहाँ पर जो है शब्द या लाइन को सेलेक्ट करना हो, तो जैसे हम यहाँ पर माउस लाएँगे, लेफ्ट बटन दबाकर इस तरह से खींचेंगे, जितना हमें सेलेक्ट करना होगा उतना हम इस तरह से खींचते जाएँगे। या हम क्या कर सकते हैं, ऐसा देखिए राइट लेफ्ट में आपको यहाँ पर एरो बन रहा होगा, ये देखिए एरो, लेफ्ट बटन को दबाकर हम ऐसे नीचे खींचते जाएँगे तो इस तरह से भी हम सेलेक्ट कर सकते हैं। या हमें ये जो फर्स्ट लाइन ये वाला सेलेक्ट करना हो और ये पीसीआई वाला सेलेक्ट करना हो, हम यहाँ एरो की से क्लिक कर देते हैं और कीबोर्ड से हम यहाँ पर शिफ्ट बटन दबाते हैं और यहाँ क्लिक कर देते हैं। तो ये देखिए इस तरह से भी हम यहाँ से लेकर यहाँ तक सेलेक्ट कर सकते हैं। कहता है संपूर्ण दस्तावेज, तो इस जो है यहाँ पर मेन्यू बार पे कहता है एडिट सेलेक्ट ऑल या कंट्रोल ए दबाते हैं, है ना। यहाँ पर यदि हमें टोटल ये जो जितना भी हमारा लिखा हुआ है ये सब हमारा सेलेक्ट हो जाए, उसके लिए हम कंट्रोल ए प्रेस करते हैं तो इस तरह से हमारा जो भी डॉक्यूमेंट में लिखा है वो टोटल हमारा ये चीज़ सेलेक्ट हो जाता है, ठीक है।
पृष्ठ पर चयन के बाहर कहीं भी क्लिक करें या कीबोर्ड पर एरो की दबाकर आप टेक्स्ट चयन से हटा सकते हैं। अभी हमें टेक्स्ट को हटाना हो ये सेलेक्ट ऑल से हम कोई एरो की दबा देते हैं या हम माउस से कहीं पर क्लिक कर देंगे तो ये देखिए हमारा जो है सिलेक्शन हट गया। ठीक है, अब है टेक्स्ट मिटाना। टेक्स्ट हटाने के लिए कीबोर्ड पर बैकस्पेस और डिलीट की का उपयोग करते हैं, है ना। बैकस्पेस की क्या करता है तो बैकस्पेस कर्सर के बाईं ओर के टेक्स्ट को मिटाता है। देखिए यहाँ पर जैसे हमारा कर्सर अभी यहाँ हो, मान लीजिए यहाँ पर हो, वाइट के पास यहाँ है, यदि हम यहाँ अभी बैकस्पेस की प्रेस करेंगे तो ये अपने से बाएँ साइड को मिटाएगा, यानी पहले ई मिटेगा फिर डी मिटेगा, ऐसे मिटेगा। हम अभी कंट्रोल जेड कर देते हैं और यदि हम अभी कर्सर मान लेते हैं डब्ल्यू के पास कर दें और यदि डिलीट बटन दबाते हैं तो पहले वो क्या मिटाएगा, डब्ल्यू मिटाएगा, फिर ई, फिर बी मिटाएगा, है ना। ये राइट साइड से करता है यानी दाहिने साइड से। तो यहाँ याद रखना है हमें बैकस्पेस क्या करता है, कर्सर के बाईं ओर के टेक्स्ट को मिटाता है। बैकस्पेस कर्सर के बाईं ओर के टेक्स्ट को मिटाता है और डिलीट कर्सर के दाईं ओर के टेक्स्ट को मिटाता है। बैकस्पेस कर्सर के बाईं ओर के टेक्स्ट को मिटाता है और डिलीट कर्सर के दाईं ओर के टेक्स्ट को मिटाता है। ठीक है, कहता है टेक्स्ट के एक बड़े चयन को हटाने के लिए उपरोक्त विधि में से किसी का भी उपयोग करके हम उसे हाईलाइट कर लेंगे और फिर डिलीट दबा देंगे। जैसे अभी हमें यहाँ से लेकर यहाँ तक डिलीट करना हो तो देखिए हम यहाँ एप्पल के पास आकर क्लिक करते हैं या हम यहाँ पर एरो की से ऐसे क्लिक कर देते हैं, सेलेक्ट हो गया हमारा। और फिर हम शिफ्ट बटन दबाकर यहाँ डब्ल्यू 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 के पहले आकर क्लिक कर देते हैं तो यहाँ से यहाँ तक हमारा ये सेलेक्ट हो गया और कीबोर्ड से हम डिलीट बटन दबा देंगे, ये डिलीट हो गया। अभी हम कंट्रोल जेड कर देते हैं, अंडू हो गया। कहता है टेक्स्ट प्रतिस्थापित करना, प्रतिस्थापित करना अवांछित या अनचाहा टेक्स्ट को हटाना, इंसर्शन पॉइंट को सही जगह पर स्थापित करना और प्रतिस्थापित किए जाने वाले टेक्स्ट को एंटर करना। मतलब यदि आप चाहते हैं यहाँ पर जैसे एप्पल ना लिखा हो, एप्पल की जगह पे मैंगो लिखा जाए, तो हम यहाँ इसे सेलेक्ट कर लेंगे और फिर यहाँ टाइप कर देंगे मैंगो। तो देखिए एप्पल हटकर यहाँ पर मैंगो आ गया, यानी हमने उसे क्या किया, सेलेक्ट किया और हम फिर से उसे टाइप कर दिए नए शब्द को। तो हटाए जाने वाले टेक्स्ट का चयन करेंगे और नया टेक्स्ट टाइप करना शुरू कर देंगे, तो पहले वाला टेक्स्ट हट जाएगा और नया वाला टेक्स्ट हो जाएगा। ठीक है, अब है टेक्स्ट फॉर्मेट करना। तो टेक्स्ट की कई विशेषताओं को बदलने के लिए फॉर्मेटिंग टूल बार जो है सबसे आसान तरीका होता है है ना। तो यहाँ पर हम देखते हैं, वर्ड में आ जाते हैं अभी हम यहाँ वर्ड में। ये हमारा देखिए होम टैब पर ये हमारा फॉर्मेटिंग टूल बार है। यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, फॉर्मेट कर सकते हैं। जैसे यहाँ आपको फॉन्ट बॉक्स में, यहाँ पे फॉन्ट ब्लॉक में यहाँ फॉन्ट चेंज करने का ऑप्शन मिलता है। बोल्ड कर सकते हैं, कंट्रोल बी शॉर्टकट की होता है, इटैलिक कंट्रोल आई होता है और यू यानी अंडरलाइन कंट्रोल यू होता है। यहाँ ए बी सी हमारा स्ट्राइक थ्रू है यानी कटा हुआ आ जाएगा। यह हमारा सब स्क्रिप्ट और ये हमारा सुपर स्क्रिप्ट। यहाँ से हम फॉन्ट की साइज को अधिक या कम कर सकते हैं। यहाँ हमारा होता है टेक्स्ट इफेक्ट एंड टाइपोग्राफी और ये हमारा होता है टेक्स्ट हाईलाइट कलर और ये होता है हमारा फॉन्ट कलर। यहाँ हम फिर पैराग्राफ के ऑप्शन में आकर यहाँ से टेक्स्ट को centre, left align, right align इस तरह से हम यहाँ पे कर सकते हैं। तो ये सब ऑप्शन हमें मिलता है फॉर्मेटिंग टूल बार में। कहाँ पर? तो होम टैब में ही मिलता है। यहाँ पर फॉन्ट और पैराग्राफ ब्लॉक में ये सब ऑप्शन हमें दिखाई देता है। ठीक है, तो इसके हेल्प से हम टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग कर सकते हैं। अब है फॉर्मेट पेंटर क्या होता है? तो सबसे पहले फॉर्मेट पेंटर होता कहाँ पर है? तो ये देखिए यहाँ पर आपको होम टैब पे यहाँ क्लिपबोर्ड ऑप्शन में, क्लिपबोर्ड में जो यहाँ पे ब्लॉक है हमारा क्लिपबोर्ड, होम टैब में क्लिपबोर्ड में यहाँ पर फॉर्मेट पेंटर का ऑप्शन दिखाई देता है। इसका यूज करने के लिए क्या है, जैसे यहाँ जो डब्ल्यू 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 लिखा है यहाँ पर, ये फॉन्ट का हम चाहते हैं ये भी हो जाए, ये सब भी। तो इसके लिए आपको कोई इसे पूरा सेलेक्ट कर लीजिए या कोई एक अक्षर हम सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ फॉर्मेट पेंटर पर आकर करेंगे क्लिक, देन यहाँ हम देखिए एरो बन रहा है हमारा, लेफ्ट बटन दबाकर इस तरह से इसे हम खींच देंगे। तो ये देखिए सेम फॉन्ट हमारा इसका भी आ गया, बिना फॉन्ट यहाँ से चेंज किए फॉर्मेट पेंटर का यूज करके। जो कहाँ मिलता है, होम टैब पे क्लिपबोर्ड ब्लॉक में फॉर्मेट पेंटर। ठीक है, तो ये है कर्सर को उस टेक्स्ट के बीच में रखें जिनकी फॉर्मेटिंग आप कॉपी करना चाहते हैं। स्टैंडर्ड टूल बार पे फॉर्मेटिंग पेंटर, फॉर्मेट पेंटर पे क्लिक करेंगे। ध्यान दें कि आपके पॉइंटर के बगल में पेंट ब्रश है, तो फॉर्मेट पेंटर यहाँ पे देखिए पेंट ब्रश हमारा यहाँ पर होता है। यहाँ पर माउस द्वारा उस टेक्स्ट को हाईलाइट करेंगे जिसके सामने हम ये फॉर्मेट लगाना चाहते हैं। उसके बाद हम माउस बटन को छोड़ देंगे। ठीक है, अब यहाँ ध्यान देने वाला बात है टैब स्टॉप, है ना। डिफ़ॉल्ट रूप से टैब स्टॉप बाएं मार्जिन से 0.5 इंच के अंतराल पर सेट होता है। तो बाय डिफ़ॉल्ट यदि हम कीबोर्ड से टैब बटन प्रेस करते हैं तो वहाँ पर कितना जगह छोड़ता है, 0.5 इंच का जो है वह जगह छोड़ता है, है ना।
अब है हमारा बॉर्डर और शेडिंग। तो जो अभी जो हमारा एम एस वर्ड है उसमें बॉर्डर और शेडिंग का ऑप्शन हमें कहाँ मिलता है, तो डिज़ाइन टैब पर आएंगे, डिज़ाइन में या डिज़ाइन मेन्यू में। यहाँ पर हमारा देखिए पेज बॉर्डर लिखा है, यहाँ पेज बॉर्डर पेज बैकग्राउंड में है, पेज बॉर्डर पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम पेज में बॉर्डर लगा सकते हैं या नॉर्मल बॉर्डर लगा सकते हैं किसी टेक्स्ट में या कोई पैराग्राफ में, है ना। पेज बॉर्डर, और यहाँ पर हमें मिलता है शेडिंग का ऑप्शन, पेज बॉर्डर और शेडिंग। तो कहाँ मिलता है, डिज़ाइन में, यहाँ पर पेज बैकग्राउंड ब्लॉक में हमारा पेज बॉर्डर का ऑप्शन मिलता है। पेज कलर भी यहीं पर होता है, वाटरमार्क भी यहीं पर होता है, है ना, डिज़ाइन टैब में। अब है बुलेट और नंबर सूची हम कैसे लगाते हैं। तो अभी हमारा जो एम एस वर्ड होता है उसमें आपको होम टैब में ही यहाँ पर ये जो है ऑप्शन हमारा यहाँ पर पैराग्राफ ब्लॉक में ये हमारा बुलेट्स है, इस तरह से हम यहाँ बुलेट्स लगा सकते हैं। या आपको नंबरिंग लगाना हो तो यहाँ पर से देखिए यहाँ हम नंबर यहाँ पर इस तरह से लगा सकते हैं, जो वन टू थ्री जो भी लगाना है इस तरह से, है ना। तो होम टैब में पैराग्राफ ब्लॉक में यहाँ पर नंबर का ऑप्शन मिलता है हमें। अब है टेक्स्ट को कॉपी और कट करना और फिर उसको पेस्ट करना। तो देखिए टेक्स्ट को अपने दस्तावेज के किसी अन्य स्थान पर कॉपी करना या ले जाना भी संपादन प्रक्रिया का एक हिस्सा है, है ना। अपने दस्तावेज में टेक्स्ट को फिर से टाइप करने से बचने के लिए आप कॉपी और कट कमांड का उपयोग कर सकते हैं, हाँ। टेक्स्ट को दस्तावेज के भीतर या किसी अन्य दस्तावेज में कॉपी करने और ले जाने में क्लिपबोर्ड का जो है उपयोग होता है। यानी हम यदि टेक्स्ट को यहाँ से जब भी हम टेक्स्ट को कॉपी या कट करते हैं तो वो टेक्स्ट मेमोरी कहाँ चला जाता है, क्लिपबोर्ड कहते हैं जिसे, वहाँ पर वो स्टोर हो जाता है। तो ये क्वेश्चन पूछता है कि जब भी हम किसी जो है टेक्स्ट को कॉपी या कट करते हैं तो वो कहाँ चला जाता है, क्लिपबोर्ड में चला जाता है, है ना। किसी टेक्स्ट को हम जब कट या कॉपी करते हैं तो वो हमारा क्लिपबोर्ड में चला जाता है। जैसे यहाँ पर मान लीजिए मैंगो यहाँ ना रहकर नीचे आ जाए यहाँ पर, तो यहाँ हमने इसे सेलेक्ट कर लिया, कंट्रोल एक्स होता है शॉर्टकट की, कट हो गया, यहाँ नीचे आ जाएंगे, एंटर कर देते हैं, कंट्रोल we से हम पेस्ट कर देते हैं, ये देखिए टेक्स्ट हमारा यहाँ आ गया। और फिर यदि इसे हम फिर से कॉपी कर लेते हैं, कंट्रोल सी कॉपी, ये टेक्स्ट हमारा यहाँ भी रहे और यहाँ ऊपर भी आ जाए तो हम यहाँ पर कंट्रोल we से पेस्ट कर देते हैं, फिर से पेस्ट कर देते हैं, देखिए फिर से आ जाएगा, है ना। तो यहाँ देखिए ऊपर भी है हमारा टेक्स्ट और ये नीचे भी टेक्स्ट है, तो कंट्रोल सी से कॉपी और कंट्रोल we से पेस्ट, कंट्रोल एक्स से कट और कंट्रोल we से पेस्ट। तो ये केवल ध्यान रखना है कि टेक्स्ट को कॉपी और कट करने में हमारा कहाँ चला जाता है, वो टेक्स्ट क्लिपबोर्ड पे स्टोर हो जाता है।
अब है स्पेलिंग एंड ग्रामर, स्पेलिंग एवं ग्रामर। तो स्पेलिंग और ग्रामर चेकर्स गलत स्पेलिंग वाले शब्दों या व्याकरण की त्रुटियों को जाँच करता है। गलत स्पेलिंग वाले शब्दों के नीचे लाल रहरदार लाइन दिखाई देती है, है ना। तो ये हमें याद रखना है कि गलत स्पेलिंग वाले शब्द के नीचे लाल जो है लाइन हो जाता है, रेड कलर का वहाँ पर लाइन हो जाएगा गलत स्पेलिंग के नीचे। और ये तो गलत स्पेलिंग में होगा, और यदि ग्रामर का आपका त्रुटि है या ग्रामर का मिस्टेक है तो उसके नीचे हरी लाइन आ जाती है, हरी लहरदार लाइन, है ना। तो हरी लाइन जो है उसके नीचे आ जाती है, ये हमें ध्यान में रखना है। और स्पेलिंग एंड ग्रामर का हमारा शॉर्टकट की होता है एफ सेवन। जैसे देखिए यहाँ पर रेड अंडरलाइन है यहाँ पर, यहाँ पर, तो इससे मतलब हुआ कि ये स्पेलिंग मिस्टेक है। अब है हेडर और फुटर। तो हेडर वह टेक्स्ट होता है जिसे प्रत्येक पृष्ठ के शीर्ष मार्जिन पर डाला जाता है। हेडर वह टेक्स्ट होता है जिसे प्रत्येक पृष्ठ के शीर्ष मार्जिन यानी ऊपर डाला जाता है, उसे हेडर कहते हैं। और फुटर वह टेक्स्ट होता है जिसे निचले मार्जिन में डाला जाता है। निचले मार्जिन में जो डाला जाता है उसे कहा जाता है फुटर, और जो ऊपर वाला शीर्ष मार्जिन में डाला जाएगा उसे कहा जाता है हेडर। अब यदि पेज नंबर आपको अपने डॉक्यूमेंट में इंसर्ट करना है तो वो हम कैसे करते हैं, तो यहाँ पर वर्ड में आ जाते हैं, इंसर्ट टैब में जाएँगे और यहाँ आपको ऑप्शन मिलता है, देखिए हेडर एंड फुटर ब्लॉक में यहाँ पर पेज नंबर, इस ऑप्शन से हम यहाँ से पेज नंबर इसमें इंसर्ट करा सकते हैं, ठीक है। तो इंसर्ट टैब में हेडर एंड फुटर ब्लॉक में पेज नंबर। अब है हमारा पेज ब्रेक इंसर्ट करना। तो जब आप वर्ड दस्तावेज में टाइप कर रहे होते हैं और जब आप पेज के नीचे पहुँच जाते हैं तो स्वचालित रूप से पेज ब्रेक इंसर्ट हो जाता है। मतलब जब हम यहाँ लिखते हैं, लिखते लिखते ये पेज में हमारा ख़त्म हो जाता है तो अपने आप ऑटोमेटिक से देखिए दूसरा पेज आ गया। लेकिन आप चाहते हैं कि यहाँ पर अब हमें इस पेज में नहीं लिखना हो, इसके नीचे, लेकिन देखिए यहाँ पेज नहीं है अभी, इसके नीचे जो हमारा पेज आ जाए तो उसके लिए हम करते हैं पेज ब्रेक, है ना, जिसका शॉर्टकट की यहाँ पर होता है आपका कंट्रोल के साथ एंटर। कंट्रोल एंटर दबाने से देखिए इस पेज में इतना ही लिखा है, इसके बाद हमारा एक नया पेज आ गया।